नमस्कार बच्चों, class 10th math में case study type question इस बार जो सीबीएसई ने इंट्रोड्यूस किया है उसके क्रम में चैप्टर नंबर 9 त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशन ऑफ ट्रिगोनोमेट्री का चैप क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। देखिए उसका क्वेश्चन कैसे है और इसका यूज करके आप जो सब्जेक्टिव 3 से 4 नंबर का सवाल आता है उसको भी प्रयोग बना सकते हैं और कुछ बहुत आसानी से भी बन सकता है। पहले आसानी से बनाना सीखेंगे, फिर जिसको प्रयोग करना है उसका प्रयोग, उसको बनाएंगे। आइए देखते हैं, प्रश्न देखते हैं किस प्रकार से है। इंग्लिश में है तो हिंदी में भी आपको बताने की कोशिश करूंगा, ट्रांसलेट कर देता हूं। कह रहा है सवाल में, a TV tower TV tower stand vertically on bank of canal from a point on the bank directly opposite the tower. The angle of elevation of the top of the tower is 60 degree from other points. Uh, 20 meter away from this points on this line joining this point to the foot to the tower, the angle of elevation of the top is, uh, of tower is 30 degree. यानी कह रहा है एक टीवी टावर है जो नहर के किनारे, कनाल के किनारे, बैंक मतलब किनारा होता है, कनाल के किनारे वो, अ, अ, टीवी टावर लगा हुआ है। कह रहा है जो कि, अ, वहाँ से नहर के किनारे से, अ, दूसरे किनारे, ये नहर के एक साइड लगा हुआ है टावर और दूसरे साइड से 60 डिग्री का एंगल बना रहा है टॉप के साथ। अब कह रहा है इससे 20 मीटर दूरी पे एक कोई पॉइंट है जिससे वो अब टावर का जो टॉप है वो 30 डिग्री का, अ, एंगल बना रहा है। तो अब इसको देख करके आपको सवाल दिया हुआ है जो कि हाइट ऑफ टावर, तो देखिए एक बार पढ़ लीजिए, कुछ आपको आसान भी लगेगा, कुछ आपको बनाना भी पड़ेगा। तो हाइट ऑफ टावर यानी, अ, इसकी ऊंचाई ज्ञात करनी है, तो अभी हम उसको यूज करेंगे। The width of canal यानी कैला, कनाल की चौड़ाई, चौड़ाई ये है कनाल की, नहर की चौड़ाई एक्स, उसके बारे में भी जानकारी हासिल करें। The acute angle major, तो देखिए पहले पढ़ने से कुछ आसान से सवाल आपको रेंडमली आ जाएगा, एकाएक आपको याद आ जाएगा पढ़ने से। The acute angle measured from horizontal level of the line, लाइन ऑफ साइट। अब लाइन ऑफ साइट किसको कहते हैं, देखिए एक इसके साथ में एक ये बना रहा हूँ, तो देखिए इस तरह से बनता है ये। तो क्या ये यहाँ से आप देखते हैं या तो इधर से देखें, ये बनेगा, ये एंगल बनता है एंगल ऑफ डिप्रेशन या अवनमन कोण, और इसको कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन उन्नयन कोण। इसको कहते हैं लाइन ऑफ साइट यानी दृष्टि रेखा। ठीक है, अब आपसे कह रहा है जो कि हॉरिजॉन्टल लाइन, जो ये लाइन ऑफ साइट से हॉरिजॉन्टल लाइन यानी ये वाली लाइन से जो आप देख रहे हैं, तो कौन सा कोण बनता है, ये वाला कोण पूछ रहा है, कौन सा कोण बनता है, तो जिसको आप क्या कहते हैं angle of elevation. Value of tan thirty degree is equal to tan thirty degree का मान क्या होता है, तो ये आपको आता है। ये दोनों तो आपको हल करना होगा, लेकिन ये कुछ तो सवाल आपको आते हैं। तो देखिए angle of thirty tan thirty degree का मान क्या होता है, आपको याद होना चाहिए वन बाय रूट थ्री। और इसी तरह टेन सिक्सटी का वैल्यू का क्या होता है, रूट थ्री। तो ये तीन क्वेश्चन तो आपको आसानी से आ गए। अब आइए जो कि इसका अनुप्रयोग, इसका यूज करके हम सवाल बनाते हैं। तो उसमें भी देखिए अब यहाँ पे साठ डिग्री का कोण है, इस ये मान लिया x है, ये h है, तो पहले टेन साठ डिग्री बराबर चलते हैं, टेन साठ डिग्री। अब देखिए साठ डिग्री बराबर में क्या होगा, ये ये है एल लाल बट्टे का का या, जिसमें हम आपको बताया था, जो कि इसमें क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है, तो परपेंडिकुलर क्या है, एच है, और ये है नीचे एक्स है। अब देखिए एक और ध्यान रखिए, इससे अभी तो बना लेते टेन सिक्सटी की वैल्यू, यहाँ पे एच, ये सिक्सटी की वैल्यू क्या है, रूट थ्री, रूट थ्री होता है, टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री, और एच बाई एक्स, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, या रूट थ्री एक्स, ये एच उधर आ जाएगा, एच बराबर में हो जाएगा एक्स रूट थ्री। ठीक है, तो ये आपका एक आ गया। यदि साठ डिग्री हो, एक साइड साठ डिग्री हो तो इसका रूट थ्री गुना ये होता है, और यदि तीस साइड हो तो उल्टा हो जाता है, one by root three times हो जाता है। तो देखिए ये अब निकल गया। अब टेन सिक्सटी में आते हैं बड़े वाले में, तो ये इसकी लंबाई क्या हो जाएगी, एक्स प्लस ट्वेंटी, ठीक है, ये पूरा हो जाएगा एक्स प्लस ट्वेंटी और ये एच है ही। तो टेन सिक्सटी की वैल्यू लगाते हैं, टेन सिक्सटी बराबर में हो जाएगा टेन थर्टी की वैल्यू टेन थर्टी में आते बड़े वाले ट्रेंगल में चलते हैं तो ये हो जाएगा, यहाँ है बड़े वाला ट्रेंगल ये वाला ए, तो उसमें आते हैं ए बी डी में, तो क्या हो जाएगा ए बी डी में एच अपॉन में ट्वेंटी प्लस एक्स था, इसकी एच तो ऊंचाई है ही और ट्वेंटी प्लस एक्स। अब देखिए ये रूट, ये टेन थर्टी की वैल्यू क्या होता है वन बाय रूट थ्री, और ये एच है, एच को इसके टर्म में लिखिए तो एक्स रूट थ्री और अपॉन में यहाँ पे लिखिए ये हो जाएगा ट्वेंटी प्लस एक्स। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा twenty plus x is equal to x root three और ये रूट थ्री इधर से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा तीन एक्स। अब एक्स वाला एक साइड चला जाएगा तो ट्वेंटी बराबर में टू एक्स हो जाएगा, क्योंकि तीन एक्स में से दो एक्स गया, एक एक्स गया तो टू एक्स, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन में टू यानी टेन, तो एक्स का वैल्यू आ गया टेन। तो एक्स क्या है, अब आ, आपको विड्थ देखिए पहले तो हाइट निकालना था, तो हाइट क्या था, यहाँ x की वैल्यू आया दस, तो दस रूट तीन, तो दस रूट तीन ये हो गया बी आंसर। और इसकी चौड़ाई क्या रहा एक्स मीटर, तो एक्स मीटर एक्स की वैल्यू क्या आया टेन आया है। तो इस तरह से सवाल बनते, कुछ आपको देख करके सिर्फ समझ करके आंसर देना है और कुछ सॉल्व करके देना है। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।